छोटी बच्ची हो क्या, समझ नहीं आता है Key Mapping कैसे सेट करना होता है emulator में। अब ये भी मैं सिखाऊँ तो तुम क्या करोगे? ओके नाइस जोक यार। सो यस, आज मैं सिखाने जा रहा हूँ आप लोगों को एक्चुअली में Key Mapping के बारे में। देखो Key Mapping बहुत इंपॉर्टेंट होता है अगर आप पीसी में खेल रहे हो तो, तो Key Mapping एक ज़बरदस्त होना ज़रूरी है। सबसे मेन दिक्कत ये आती है लोगों को कि कौन सा की किसमें दबाने के लिए क्या करे, क्या फंक्शन रखे। बहुत लोग समझ नहीं पाते कि कौन सा की रखे। लाइक जैसे देखो यार, मैं ना मैं आपको यहाँ से नहीं, यहाँ से देखोगे तो समझ नहीं आएगा। तो मैं पहले अपना यहाँ पे अपना कंट्रोल खोल लेता हूँ कस्टम हुड, और यहाँ पे खोलने के बाद ये आ गया मैं अपना कस्टम हुड। यहाँ पे सब लोग देख सकते हो ये मेरा कस्टम हुड है, और यहाँ पे मैंने अपना Key Mapping जो है ऑन कर लिया, ठीक है। तो यहाँ पे देखो कैप्स लॉक देख सकते हो, कैप्स लॉक और शिफ्ट बटन से मैं दोनों, मतलब लेफ्ट हैंड साइड के कैप्स लॉक और शिफ्ट बटन को मैं दोनों को यूज़ करता हूँ रनिंग के लिए। अब मैं इसका एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ मैं बता देता हूँ गाइस। देखो कैप्स लॉक और शिफ्ट को अगर मैं यूज़ नहीं करूँगा दोनों को एक साथ में, तो क्या होता है कभी कभार ना जल्दबाजी में या तो मेरा कैप्स लॉक शिफ्ट दबता है, नहीं तो शिफ्ट दबता है। तो दोनों को ही करने का यही फ़ायदा है, ताकि अगर मेरा दोनों में से कोई भी दबे तो भाई बंदा दौड़ने लग जाए। क्योंकि अगर एक को मैं रखता हूँ ना तो गलती से कभी कभी ये हो जाता है। पहली पहले तो भाई बहुत होता था, अभी खैर थोड़ा सा आ चुका है वो फीलिंग्स, तो इसकी वजह से नहीं होता है। लेकिन स्टिल यार मैं रिस्क नहीं लेना चाहता हूँ किसी भी इंटेंस मैच के दौरान, तो इसकी वजह से दोनों मेरा सेट रहता है। अदरवाइज एक पर अगर गलत गलती से अगर शिफ्ट पे मेरा अगर भागने वाला है और मैंने कैप्स लॉक दबा दिया तो दिक्कत हो जाएगी ना, तब उस टाइम पे भागेगा नहीं बंदा। इसलिए मैंने दोनों को सेट करके रखा है। तो I think आप लोगों को भी ये चीज़ करना चाहिए। मैंने यहाँ पे थोड़ा सा दिमाग लगाया था कि चलो भाई, और BlueStacks 5 में एंड इवन मेमू में ये सब एमुलेटर्स में क्या होता है कि आप लोग एक ही बटन को मल्टीपल काम के लिए यूज़ कर सकते हो। तो ये चीज़ मुझे बहुत बढ़िया लगती है, तो इसलिए मैंने कैप्स लॉक को और शिफ्ट को ना दोनों को एक ही काम के लिए रखा है। इवन मैं एक ही कैप्स लॉक से मल्टीपल काम कर सकता हूँ। तो बहुत सारी चीज़ें हैं जो कि आप लोग कर सकते हो। आज के टाइम पे बहुत एडवांस एमुलेटर आ चुके हैं। एंड इवन गाइज मैं एक और चीज़ बता देता हूँ। देखो यहाँ पे लाइक मेरा जो क्यू है ना, अब यहाँ पे क्यू देखना, मेरा क्यू यहाँ पे देखो, ये वाला क्यू सिलेक्ट है और ये है मेरा क्विक वेपन स्विच बटन। आप लोगों को पता होगा फोन में बंदे जो है मैक्सिमम टाइम पे यूज़ करते हैं, जो लोग बहुत फास्ट gameplay करते हैं एकदम तगड़े वाले। बाय the way सभी लोग करते हैं आज के टाइम पे आके, क्योंकि क्विक स्विच बटन बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है जब लोग आप लोग बहुत इंटेंस जगह पे हो मैच पे, और वहाँ पे ना बार बार ऊपर दबा के चेंज करने से बढ़िया होता है क्विक वेपन स्विच, ताकि आपके पास पहले जो गन था वही आपके हाथ में आ जाए। तो यही बटन मैं यूज़ करता हूँ, इसकी वजह से क्यू मेरा यहाँ पे रहता है। और क्यू इसलिए रहता है क्योंकि मेरा जो है ये वाला फिंगर जो होता है, ये फिंगर मेरा टोटली क्यू के ऊपर नॉर्मली रहता ही है हमेशा, ताकि मैं एनी टाइम चेंज कर सकूँ। और बाकी तो भाई आप लोग देख सकते हो दो दो तीन तीन चार, मतलब दो दो तीन चार, ये सारे बटन्स मैं गन्स चेंज करने के लिए रखता हूँ अपने पास, और आराम से अपना हाथ चला जाता है। अब गाइस मैं एक और चीज़ बताता हूँ, देखो वन भी आप चाहो तो कर सकते हो, बट दो तीन चार करने का फायदा यह है कि आपका हाथ हमेशा डब्ल्यू ई और क्यू पे रहेगा। ये तीनों उंगलियां जो है डब्ल्यू ई और क्यू पे रहता ही है नॉर्मल हर एक बंदे का। तो यहाँ से दो तीन चार एकदम डायरेक्ट ऊपर में मिल जाता है आपको।
वन थोड़ा सा लेफ्ट में आता है तो इसकी वजह से पोजीशनिंग में थोड़ा सा गड़बड़ी आ जाती है। मुझे कभी कभी लगता है यार वन दबता नहीं है, क्योंकि मेरे से जो कि पर्सनली है, क्योंकि भाई मैं पहले पीसी प्लेयर बहुत तगड़ा नहीं था, but after using I have become that guy. But still मैं अभी भी जो है दो तीन चार को यूज़ करता हूँ, वन को भी नहीं यूज़ करता हूँ, और पाँच और छः में से मैं पाँच को यूज़ करता हूँ मेडिकिट करने के लिए और छः को यूज़ करता हूँ रिपेयर किट को यूज़ करने के लिए, क्योंकि ये दोनों चीज़ें जो है ये हर टाइम पे ऑलवेज वर्क मतलब ज़रूरत नहीं पड़ती है। और मेडिकिट आप लोग कहीं भी करो वो वहाँ पे थोड़ा सा जगह पे आपको शांति मिलेगी, आप खड़ा होके कर सकते हो। तो that's a very good thing कि हाँ यहाँ पे पाँच कर सकते हो। छः को भी सिमिलर तरीके से, बाकी सात आठ को मैं बस इमोट्स के लिए यूज़ करता हूँ। और डब्ल्यू ए डी और एस इन चारों बटन्स को तो आपको पता होगा कि इन चारों बटन से राइट लेफ्ट ये सब आप नू वर्क करके जो बोलते हैं हम लोग वो कर सकते हैं, जा सकते हैं। एंड बाकी गाइस अगर मैं बताऊँ तो जेड से मैं जो है सो जाता हूँ, बट मैं प्रॉन ज़्यादा यूज़ नहीं करता हूँ, लेकिन सी को मैं यूज़ करता हूँ जस्ट टू क्राउच। आपको पता है क्राउच कितना इंपॉर्टेंट है। सी यूज़ करता हूँ मैं क्राउच के लिए, क्योंकि देखो हर एक चीज़ है ना, मैं बटन्स को ऐसे सेट करके रखा हूँ ताकि मेरा हाथ एकदम क्लियरली जो है हर एक बटन तक पहुंच सके। ऐसा नहीं है कि यहाँ पे मेरा हाथ है और दूर कहीं पे एक बटन मैंने सिलेक्ट करके रखा है जहाँ तक मेरा उंगली है उतनी अच्छे से नहीं पहुंच पाती है, और that's why it gets tougher in a match to kill someone और do something. अब मैं यहाँ पे एफ को यूज़ करता हूँ किसी भी चीज़ को यूज़ करने के लिए, चाहे आप गाड़ी पकड़ना चाहते हो या फिर आप मशरूम खाना चाहते हो या फिर आप कोई गन के ऊपर जाके उस गन को उठाना चाहते हो, तो उसके लिए मैं एफ यूज़ करता हूँ। बाय the way यहाँ पे एक और चीज़ आ जाती है, वो है एक्स। अब एक्स का इस्तेमाल BlueStacks 5 में तो है, I don't know कि मेमो में ये यूज़ होता है कि नहीं होता है, बट एक्स से ना आप लोग एक टेम्पररी टाइम के लिए आपका जो ये वाला आप देख सकते हो, मेरा जो ये पॉइंटर है, एरो है, ये जब हम लोग F1 दबा के गायब कर देते हैं उसके बाद तो ये पॉइंटर रहता नहीं है, इसको हमें दोबारा से F1 दबा के लाना पड़ता है परमानेंटली। बट एक्स दबाने से क्या होता है, जब तक आप एक्स दबा के रखोगे ना तब तक आपका ये पॉइंटर दोबारा से आ जाएगा, दबा के रखना पड़ेगा तब ये पॉइंटर आ जाएगा। तुरंत आपने जिस चीज़ पे क्लिक करना पड़ता है, देखो पीसी में ना emulator में क्या सीन है, लोग समझते भाई हर एक चीज़ बटन से करना है, नहीं ये चीज़ बहुत गलत है। इवन यहाँ तक अज्जू भाई, अमित भाई जो बहुत पहले से खेलते आ रहे हैं पीसी में, आप किसी भी बंदे को देख लो, ज्ञान गेमिंग हो गया, सभी बंदे ना सेम चीज़ करते हैं भाई। यहाँ पे एरो पॉइंटर जो होता है वही से बहुत सारा काम हो जाता है। लाइक आप कहीं भी गन लूटने जाते हो तो तुरंत मैंने मैं वही करता हूँ, एक्स को दबा के रखो और बाकी जितने सारे गन्स है वो सारे उठा लो। मतलब एक्स को दबाने के बाद पॉइंटर आ जाएगा, पॉइंटर को जल्दी से लेके जाके उनके ऊपर टैप टैप करके ले लो। उसके लिए कुछ अलग से बटन सेट करने की कोई ज़रूरत ही नहीं है, आपका काम ईजी हो जाएगा। और इतना झंझट करने का ही क्यों है भाई, क्योंकि देखो अगर तुम्हारे पास दस पंद्रह बटन्स रहेंगे ना तो भाई तुम खुद कंफ्यूज हो जाओगे कौन सा दबाना है कौन सा नहीं दबाना है, और उस टाइम पे कभी एक बहुत गंदा फाइट चल रहा है उसके बीच में इतना सारा कुछ याद नहीं रहता है। तो I think कि जितने कम बटन्स में तुम अपना काम चला सकते हो उतना कम बटन्स रखा करो। और गाइज नेक्स्ट है मेरा आर बटन। आर बटन से मैं रिलोड कर लेता हूँ, रिलोड का बटन मैं आर दबाता हूँ। एक और चीज़ है, जब भी ग्लू वॉल आपके हाथ में होगा तब आपको आर दबाना पड़ेगा, ठीक है। आर अगर दबाओगे तभी जाके आपका दोबारा से गन कोई भी आप हाथ में ले सकते हो, नहीं तो भाई तब तक आप कोई गन नहीं ले सकते हो। ये चीज़ मुझे पता है आप लोगों के एक्सपीरियंस के साथ साथ सब कुछ देखने को मिल जाएगा। एंड uh, यहाँ पे मैं जो अपने कैरेक्टर एबिलिटीज़ है वो यूज़ करता हूँ वन के ज़रिए। अब वन क्यों मैं रखता हूँ, क्योंकि वन ना कैरेक्टर एबिलिटी के लिए मेरा बहुत जम गया, मैं सूट कर गया एक्चुअली, क्योंकि मैं पहले वन तक मेरा उंगली उतनी अच्छी तरीके से जाता नहीं था जब मैं बिगिनर था, बट अभी के टाइम पे it's quite easy to me because one दबा दबा के ईजी हो गया है, वोकॉन्ग यूज़ करके यूज़ हो गया है। तो आप लोग देख सकते हो कभी भी मैं क्लचेस निकालता हूँ ना तो बहुत बढ़िया तरीके से वोकॉन्ग का यूज़ कर पाता हूँ, जस्ट because of this कि वन मेरे बहुत करीब है, अभी के टाइम पे बहुत करीब लगता है क्योंकि मेरा फिंगर स्पीड अभी बहुत फास्ट हो चुका है, कीबोर्ड में बहुत टाइम से खेल रहा हूँ, तो that's why आप लोगों को भी हो जाएगा। बट इन सभी चीज़ों का थोड़ा सा ध्यान रखना। टैब बटन को यूज़ करता हूँ बैक खोलने के लिए। अब आपको सब कुछ यहाँ पे दिखाई दे रहा होगा जो भी मैं चीज़ें बता रहा हूँ। बाकी मैप के लिए तो एम यूज़ करता हूँ, माइक के लिए टी यूज़ करता हूँ और स्पीकर के लिए वाई यूज़ करता हूँ। और कोने पे गाइज यहाँ पे देख सकते हो मेरा जॉयस्टिक है। अब इसको रखने का भी बहुत इंपॉर्टेंट रीज़न है क्योंकि ऑटो मूवमेंट का प्रॉब्लम आता है बहुत पीसी में। ऑटो मूवमेंट मतलब ऑटोमेटिक कैरेक्टर चलने लग जाता है, नू वॉक करने लग जाता है, उसके ऊपर हमारा कोई कंट्रोल नहीं रहता है। अब वो चीज़ तब तक सही नहीं होगा जब तक आप लोग अपने पॉइंटर को एफ वन दबा के एक बार ठीक ना कर लो, ठीक है। तो ये चीज़ बहुत आ, आ जाती है। तो इसकी वजह से आप लोग अगर कोने पे रख दोगे, यहाँ पे नीचे कोने पे या ऊपर कोने पे कहीं पे रख दोगे तो कम हो जाएगा, ये चीज़ होना कम हो जाएगा, बट होगा ज़रूर, इसको कोई स्टॉप नहीं कर सकता है। मैंने बहुत सारा कोशिश किया है, बहुत ज़्यादा कोशिश किया है, हर एक बंदे का जो पीसी में खेलता है सबका होता है, ठीक है। तो इसको आपको धीरे धीरे आदत आ जाएगा कि हाँ भाई ये होता है, कैसे क्या संभालना है, हो जाएगा धीरे धीरे, दिक्कत की बात नहीं है। बस यही था गाइस, I hope कि आपको इस वीडियो में टोटली समझ में आ गया होगा। मैंने सिंपली कोशिश किया है कि आपको अच्छी तरीके से समझा दूँ कि कैसे क्या बटन आप लोग रख सकते हो। बाकी सारे बटन जो है वो आप अपनी मन मर्जी से रख सकते हो कुछ भी, क्योंकि और तो कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ नहीं है। जितना इंपॉर्टेंट था मैंने सब कुछ आपको दिखा दिया, बाकी आपका खुद का चॉइस है कि कौन सा क्या बटन आप यूज़ कर सकते हो बेटर। तो यस गाइज, I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो छोटी बच्ची हो क्या, लाइक कौन करेगा? <laughs> ओके, मजाक कर रहा था, तो लाइक कर दो गाइज और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए see you tomorrow, good bye and love you all.